नमस्कार दोस्तों, मैं जगतार सिंह Namdhari Infotech चैनल से आपका दोस्त। दोस्तों, आज हम लेके आए हैं संडे न्यूज़। जी हाँ दोस्तों, आज बहुत ही बेहतरीन न्यूज़ है और सबसे पहली न्यूज़ है अभी हमें Namdhari Infotech को कॉल आई भी अगर हम डिस्ट्रिक्ट मंडी में एज आ डीलरशिप यानी कि फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं जियो की तो ले सकते हैं, जिसमें हमें डेढ़ लाख रुपए देने पड़ने थे और उसके बाद हमें डीलरशिप मिल जानी थी, जिसके भी यहाँ पे हम Jio air fibre five G device हम घर घर में जाके लगा सकते हैं और पर इंस्टॉलेशन पे हमें कुछ इंसेंटिव मिलने थे। तो क्या इंसेंटिव मिलने थे वो हमने एक शॉर्ट वीडियो हमारे चैनल पर डाली है, आप लोगों ने देख ली होगी, हमें आशा है। तो हमें जो सर्विसेज कॉल है, यानी कि रिपेयर मेंटेनेंस पे भी कुछ पैसे मिलने थे, इंसेंटिव मिलने थे, तो कहीं ना कहीं मुझे तो पसंद नहीं आया, फिलहाल मैंने मना कर दिया है। तो आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्या आपके शहर में भी ऐसा हो रहा है? क्योंकि अगली न्यूज़ कुछ इसी से रिलेटेड है भाई, जियो ने और ज़्यादा स्टेट्स और ज़्यादा सिटीज़ जो है इसमें ऐड कर दी हैं, जिसमें बहुत सारी जगह पे अब जियो एयर फाइबर लॉन्च किया गया है और किया जा रहा है, इनकी फुल फ्लेज इसको रन किया जा रहा है। एयरटेल की तरह नहीं भी थोड़ी सी स्टेट्स में या थोड़े से ही जगह पे शुरू किया और बाकी रहने दिया, लेकिन जियो इसको फुल फ्लैश शुरू कर रहा है, जो कि बहुत ही खुशी की बात है। अभी अब घर घर में 5G device लगेंगे और इंटरनेट अनलिमिटेड चलेगा। तो जियो ने दो सौ बासठ सिटी में करना है पूरा 5G और कुछ लिस्ट है और साथ में ये जो फ़ोन नंबर है इस पे कॉल करके हम अप्लाई कर सकते हैं। अगली न्यूज़ है बीएसएनएल से रिलेटेड। कैबिनेट ने डिसाइड किया था भी जितने भी एसेट्स हैं बीएसएनएल को ट्रांसफ़र किए जाए, यानी कि कोई बिल्डिंग है या कोई और इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बीएसएनएल टेक ओवर कर सकता है। लेकिन डीओटी कहीं ना कहीं लैंड माफिया के तरीके से जो है बताया जा रहा है, इस ये उनकी बिल्डिंग्स या उनके इंफ्रास्ट्रक्चर पे कहीं ना कहीं हाथ फेर रहा है या सब लोग अपने कब्जे में ले रहा है। तो जिसमें बीएसएनएल का जो एक सेंटर था, जिसमें ट्रेनिंग सेंटर था, ए एल टी टी सी एक सेंटर था, ट्रेनिंग सेंटर था, जिसे जो है डीओटी ने अपने कब्जे में लिया, जिसकी वजह से बीएसएनएल के कुछ एम्प्लॉयज़ ने प्रोटेस्ट किया अगेंस्ट द डीओटी और इस कब्जे को लेकर। तो इस तरह से बीएसएनएल के अगर स्टेक बढ़ जाते हैं मार्केट में तो बीएसएनएल के पास काफ़ी अच्छा मतलब फ्यूचर के लिए प्लान हो सकता है। अभी इन्हीं बिल्डिंग को यूज़ करके या कहीं ना कहीं इनका इनसे पैसा लोन पे के रूप पे लेके 5G में रोल आउट किया जा सकता है या कुछ भी समझ लो, तो कहीं ना कहीं अगर इंफ्रास्ट्रक्चर होगा तो उसका पैसा बन सकता है। तो बीएसएनएल का जो इंफ्रास्ट्रक्चर था वो डीओटी अपने कब्जे में ले रहा है बीच बीच में, और पिछले तेईस सालों से ऐसा हो रहा है। तो ये बीएसएनएल की रिपोर्ट थी जिसमें उनको डीओटी को लैंड माफिया के नाम से बताया जा रहा है। तो अगली न्यूज़ है, वोडाफोन आइडिया ने लगभग पचास हज़ार सब्सक्राइबर जो है अगस्त में लॉस किए। तो वैसे वो तेरह लाख सब्सक्राइबर जो है उससे पिछले महीने में ही, यानी कि जुलाई के महीने में तेरह लाख सब्सक्राइबर लॉस हुए थे, लेकिन अगस्त में थोड़े कम हुए, जो कि सतारह परसेंट डिक्लाइन है नेट एडिशन में जुलाई के लेकर। और एयरटेल ने वहाँ पे इंक्रीज किया बारह लाख सब्सक्राइबर को, और पंद्रह लाख वैसे उन्होंने जुलाई में ऐड किए थे, तो बारह लाख ही ऐड कर पाए, मतलब थोड़ा सा उन्होंने कमी हुई। और वहाँ पे बीएसएनएल ने लॉस किया है बाईस लाख वायरलेस सब्सक्राइबर इन अगस्त में, जबकि चौदह लाख वो मतलब पिछले महीने में उन्होंने लॉस किया था। तो इतने ज़्यादा सब्सक्राइबर लॉस हो रहे हैं। टोटल जो है एक सौ चौदह पॉइंट सिक्स टू करोड़ जुलाई में हुए थे मतलब लॉस, लेकिन अब जो है एक सौ चौदह पॉइंट चौरासी करोड़ एंड ऑफ द अगस्त में हुए हैं। सिर्फ ग्रोथ जो है zero point one nine percent की हुई है। जियो ने बत्तीस पॉइंट पैंतालीस लाख सब्सक्राइबर ऐड किए। तो जियो कहीं ना कहीं बाजी मार रहा है, क्योंकि 5G का रोल आउट बहुत ज़बरदस्त हो रहा है। देखो जैसे 4G का रोल आउट हुआ था ना, बहुत सारे यूज़र को मिला था जियो चलाने में, 4G चलाने में, तो उसी तरह से जियो का 5G चलाने में भी मिलेगा। 5G डिवाइस मार्केट में दबा के बेचने अब जियो ने। अगली न्यूज़ है पासवर्ड से रिलेटेड। तो क्या आप भी one two three four five six password use करते हैं? रिपोर्ट्स का कहना है भी पूरे इंडिया में लगभग 6.6 टीबी डाटा बेस का जो पासवर्ड है वो एक्सपोज हो चुका है। और नॉर्मल जो पासवर्ड यूज़ किए जाते हैं वो है one two three four five six या फिर India at the rate one two three या फिर password at the rate one two three या पासवर्ड बड़ा कर लो या छोटा कर लो। इसी तरह से जो है रिपोर्ट्स में बताया गया अभी जो इकतीस परसेंट जो है वर्ल्ड का मोस्ट जो कॉमनली पासवर्ड यूज किया जाता है वो यही है, एक से लेकर नौ तक, एक सौ तीन चार पाँच और ट्रिपल छः बार जीरो या आठ बार जीरो। तो इस तरह से अगर आप भी ये पासवर्ड यूज कर रहे हैं तो ये चेंज कर लो, तो आपका मतलब कहीं ना कहीं आप भी हैक हो सकते हैं, मतलब आपका पासवर्ड लीक हो सकता है। पासवर्ड लीक हो गया मतलब कोई भी trai कर लेगा आपका पासवर्ड डाल के और फिर आपका अकाउंट चला जाएगा या फिर आपका डाटा लॉस हो जाएगा। तो इस तरह से मतलब अगर आप इन पासवर्ड को यूज़ कर रहे हैं या कुछ टफ पासवर्ड नहीं बनाते हैं तो दिक्कत वाली बात है। अगली जो न्यूज़ है वो है अमेजोन सैटेलाइट से रिलेटेड, अमेजोन सैटेलाइट इंटरनेट से रिलेटेड। तो अमेजोन ने पिछले तीस दिन में ही अपना तीस दिन के अंदर अंदर ही जो है हंड्रेड परसेंट सफलता हासिल कर ली है। अभी उन्होंने पूरा अपना चेक कर लिया है, वीडियो ट्रांसमिशन अपना जो उनका अमेजोन प्राइम है पूरा टेस्ट कर लिया, अभी वो चलता है और पूरी उनकी वीडियो स्ट्रीम होती है, मतलब डाटा आ भी सकता है जा भी सकता है। और ये दूसरी ऐसी कंपनी है जिन्होंने बीटा टेस्टिंग के अंदर जो है ऐसा कर दिया है। पहले स्पेस एक्स है तो दूसरी ये कंपनी हुई है जिसने अभी क्यूपर नाम, क्यूपर नाम से जो अभी सैटेलाइट इंटरनेट शुरू करना है। तो अभी हमारे इंडिया में सैटकॉम भी डिसाइड कर रही है, अभी एक trai वालों की तरफ से जो स्पेक्ट्रम है दिया जाएगा सभी सैटेलाइट इंटरनेट के लिए, तो कुछ कंपनी अप्लाई करेंगे और उसके बाद इस सर्विस को शुरू कर देगी। नेक्स्ट न्यूज़ है तो jio 5G स्टेक को लेकर। बहुत बड़ी बड़ी कंपनी फॉरेन कंट्री की तो चाहती हैं जियो के साथ पार्टनरशिप करना। तो क्योंकि जियो जिस हिसाब से अब रोल आउट कर रहा है या 5G टेक्नोलॉजी को प्योर 5G यूज़ कर रहा है, क्योंकि उनका स्टैंड अलोन इंफ्रास्ट्रक्चर है जो 5G कोर के ऊपर काम करता है। तो इस तरीके से अगर इस टेक्नोलॉजी को वो रोल आउट कर पा रहा है, तो जैसे 4G को प्रॉपरली 4G किया था, ना कि 2G किया था, ना 3G किया था, तो वैसे ही 5G को भी कर रहा है। तो आने वाले टाइम में अगर कोई भी कंपनी इनके साथ मिलके काम करती है तो उनको कहीं ना कहीं प्रॉफिट होगा, क्योंकि अगर कोई भी कंपनी अगर कुछ भी नया करती है तो अगर इतना ज़्यादा इन्वेस्ट कर रही है और प्रॉपरली काम कर रही है तो कहीं ना कहीं इन्वेस्टर को ऐसा दिख रहा है भी जियो बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। तो बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनी जैसे नोकिया, एरिक्सन और फॉरेन कंपनी के और भी कोऑपरेट कर रहे हैं उनके साथ। Jio platform, Radisys corporation, Mimosa network के साथ जो एक्विजिशन हुई है, मतलब मिमोसा इक्विपमेंट जो है इनके साथ मतलब जो है पार्टनरशिप करने में इच्छुक हैं, क्योंकि जियो उनसे ये प्रोडक्ट खरीदा है। उन्होंने अपने टेलीकॉम इंडस्ट्री को मतलब फाइव जी रोल आउट करने के लिए खरीदे हैं तो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए खरीदे हैं। तो ये अच्छी बात है भाई, Jio high quality device use कर रहा है और जो कंपनी डिवाइस या कुछ भी फाइव जी टेक्नोलॉजी को लेकर उनके साथ मिलना, मिलके काम करना चाहती हैं तो वो फटाफट से उनको अच्छे तरीके से जो है उनके साथ पार्टनरशिप कर रही है। अगली न्यूज़ है एसीटी ब्रॉडबैंड प्लान को लेकर। क्या आपके शहर में एसीटी ब्रॉडबैंड कनेक्शन है? फाइबर इंटरनेट होता है तो ये काफ़ी सारे शहरों में कंपनी काम करती है। तो आपके शहर में है तो जरूर कमेंट करके बताइएगा। तो एक्ट के जो चार प्लान है वो इस तरह से है। सबसे पहला प्लान है जिसमें six four nine rupees per month है, पचास एम बी पी एस स्पीड मिलती है, अनलिमिटेड डाटा है, एंटरटेनमेंट पैक जो डिज्नी हॉटस्टार जी फाइव तीन सौ लाइव चैनल और सोनी लिव और यू टी वी मिलेगा। उसके बाद अगर पचास रुपये हम ज़्यादा देते हैं सिक्स नाइन्टी नाइन रुपीज़ में तो हमारे को नेटफ्लिक्स पर की सब्सक्रिप्शन भी साथ में मिल जाएगी और राउटर का बंडल भी मिल जाएगा। उसके अलावा एक और एक्ट प्रीमियम प्रोमो प्लान भी है वन ज़ीरो फोर नाइन का और एक डिलेक्ट ग्रांड प्लान है वन फोर नाइन नाइन का, जिसमें advance WiFi six max router मिल जाएगा और इसमें स्पीड है टू फिफ्टी एम बी पी एस की अनलिमिटेड डाटा और वन फोर नाइन नाइन में है चार सौ एम बी पी एस की स्पीड। तो इसमें भी सारी ऐप्स जो हमारे को पैकेज में मिल जाती हैं। ये चार प्लान्स इन्होंने लॉन्च किए हैं। अगर आप भी ब्रॉडबैंड यूज़ कर रहे हैं एक्ट का तो आप इन new plan में स्विच हो सकते हैं, जिसमें तो आपको ओ टी टी प्लेटफॉर्म मिलेंगे फ्री में देखने के लिए। तो अच्छी बात है, हम भी मोबाइल पर रिचार्ज करा रहे हैं तो उसमें अभी मैंने वाइफ का रिचार्ज कराया था एयरटेल का, तो उसमें हमने डिज्नी प्लस हॉटस्टार और एयरटेल एक्सट्रीम हमने लिया, जिसमें चौदह ओ टी टी प्लेटफॉर्म हमें फ्री ऑफ कॉस्ट मिले। तो काफ़ी सही हो जाता है जब तीन महीने का रिचार्ज कराओ, तीन महीने फ्री मिल जाए तो अलग से हमें कोई एक्स्ट्रा प्लान ओ टी टी पे चार्जेस नहीं देने पड़ेंगे। नेक्स्ट खबर है आईफोन 15। अगर आप आईफोन 15 लेने जा रहे हैं तो आप सात हज़ार रुपये के बेनिफिट ले सकते हैं, लेकिन एयरटेल की सिम लेनी पड़ेगी, मतलब साथ में पोस्टपेड। तो वो इस तरह से कुछ स्कीम बनाई है इन्होंने, जो कि दो हज़ार रुपये के इन्होंने डिस्काउंट कूपन के रूप में देंगे, जिसमें जो ऑफर है दस नवंबर से लेकर तीस दिसंबर तक ये काम करेगा। और जब आप आईफोन 15 लेंगे तो उसमें साठ दिन के अंदर अंदर जो है ये आप एक्टिवेट कर सकते हैं, एलिजिबल हैं इसके लिए। और डिस्काउंट कूपन के लेने के लिए आप आईफोन 15 लेते हैं, एयरटेल पोस्टपेड सिम लेनी पड़ेगी साठ दिन के अंदर अंदर जब आप फ़ोन खरीदते हैं, जिसमें आप दो हज़ार रुपये के डिस्काउंट कूपन ले सकते हैं। और ऑफर जो है बाद में अमेजोन से आपको खरीदना पड़ेगा और फिर एयरटेल की पोस्टपेड सिम एक्टिवेट करनी पड़ेगी, जिसमें आपको दस कूपन दो सौ दो सौ रुपये के मिलेंगे और वो कूपन आपके पोस्टपेड में कट जाएंगे पैसे। तो इस तरह से दस कूपन मिलेंगे, यानी कि दो सौ दो सौ रुपये के कूपन होंगे तो दस महीने का जो है शायद आपको मतलब उसमें दो सौ दो सौ रुपये कम बिल आएगा। तो इस तरह से कुछ इन्होंने निकाला है, जिससे जो है मतलब और जैसे अगर ये तो दो हज़ार रुपये की बात हुई, इसके अलावा अगर आप कैशबैक लेते हैं तो उसमें पाँच हज़ार तक के कैशबैक्स हैं। तो इस तरह से सात हज़ार रुपये टोटल जो आईफोन फिफ्टीन अगर आप लेने जा रहे हैं तो ये डिस्काउंट ले सकते हैं। अगली जो खबर है, टेलीकॉम ऑपरेटर 250 करोड़ का लॉस होने वाला है नेक्स्ट वन ईयर टू ईयर में। तो ये एसएमएस से रिलेटेड है।
क्योंकि कैसे है ये ओ टी टी प्लेटफॉर्म की वजह से है। ये वो ओ टी टी प्लेटफॉर्म नहीं जिसके बारे में अभी हम बात कर रहे थे, जैसे अमेजोन और जी और सोनी लिव वगैरह। तो ये है ओ टी टी, उनकी बात करें जैसे व्हाट्सएप, टेलीग्राम और जो नॉर्मल सोशल मीडिया के मैसेजिंग सर्विसेज हैं। तो उसमें होता है कि अभी जैसे अगर हम कोई भी सर्विस एक्टिवेट करते हैं तो हमें जो एस एम एस एक्टिवेशन आती है, ओ टी पी आते हैं, या वो कहीं ना कहीं व्हाट्सएप से आने शुरू हो चुके हैं। तो इस वजह से उनको फ्यूचर में बहुत ज़्यादा लॉस होने वाला है। जैसे बैंकिंग, इंश्योरेंस कंपनी और बड़ी-बड़ी जितनी भी कंपनी अब व्हाट्सएप पे ही ये नोटिफिकेशन और वेरिफिकेशन कर लेती है, जिस वजह से जो है नॉर्मल मैसेज जो टेलीकॉम सेक्टर के होंगे वो यूज़ नहीं होंगे, जिसमें उनको फ्यूचर में लॉस होने की आशंका है। और वैसे इनकी टोटल जो जूनिपर रिसर्च है, यूके बेस्ड है, तो उन्होंने बताया भी इंडिया में 24.2 बिलियन मैसेज हो जाएंगे 2028 में, जो कि मैसेज की बढ़ोतरी हो रही है। लेकिन 250 करोड़ रुपए का नुकसान भी होगा, क्योंकि ये मैसेज कहीं ना कहीं दूसरे प्लेटफॉर्म की वजह से चलेगा, जो कि व्हाट्सएप हो गया, बाकी ऐप्स होगी। तो ये कहीं ना कहीं 3-4 सालों में ही ये सब होने वाला है और लगभग 4 बिलियन के जो मैसेज है वो कम हो जाएंगे यूज़ होना, क्योंकि ये कहीं ना कहीं ओ टी टी प्लेटफॉर्म यानी कि व्हाट्सएप और टेलीग्राम की वजह से जो है ये नॉर्मल मैसेज नहीं जाया करेंगे और सोशल मीडिया ऐप्स में ही ये वेरिफिकेशन हो जाया करेगी, तो टेलीकॉम वालों को नुकसान होने वाला है। लेकिन इससे आम लोगों को क्या ही फ़र्क पड़ेगा, बस क्योंकि वैसे भी मैसेज फ्री है, लेकिन इनको तो चार्ज देना पड़ता है ना, जो बड़ी बड़ी कंपनी होती है उनको टेलीकॉम ऑपरेटर से मैसेज लेने पड़ते हैं भी इतने हज़ार मैसेज करने पर जो है इतने पैसे। तो उस हिसाब से जब वो सोशल मीडिया के जैसे व्हाट्सएप एपीआई यूज़ करेंगे या कुछ और यूज़ करेंगे तो उनको बहुत कम चार्ज देने पड़ेंगे ज़्यादा मैसेज के लिए। नेक्स्ट न्यूज़ है व्हाट्सएप बैकअप को लेकर। अभी तक होता क्या था, अभी हम जब भी व्हाट्सएप इंस्टॉल करते थे मोबाइल में तो हमारा व्हाट्सएप का बैकअप हमारी ईमेल आईडी में कि गूगल ड्राइव में सेव हो जाता था। तो जो बैकअप होते हैं गूगल ड्राइव में वो कहीं ना कहीं हमारे डाटा को काउंट नहीं करते थे। लेकिन अभी फ्यूचर में ऐसा होने वाला है अभी एक दो महीने के अंदर अंदर, जिसमें वो जो व्हाट्सएप का बैकअप है वो गूगल अब उसको एज अ डाटा काउंट करेगा। तो जैसे व्हाट्सएप का कुछ डेली बैकअप, वीकली बैकअप और मंथली बैकअप होता है, तो इसमें जो लोग डेली बैकअप करते हैं उनको दिक्कत आने वाली है भी अगर इतने ज़्यादा बैकअप होगा तो उसमें फ़ोटोज़, वीडियो, डाटा जो है उनका गूगल ड्राइव पंद्रह जी बी फ्री मिलता है तो वो भर जाएगा। तो उससे लगभग 400 मिलियन यूज़र हैं अभी व्हाट्सएप के, तो दिक्कत आने वाली है। तो हम तो वीकली बैकअप लेते हैं और गूगल ड्राइव में जाया करेगा और काउंट होने का, यानी कि गूगल फोटोज़ और गूगल ड्राइव और ईमेल एड्रेस को सबको मिला के पंद्रह जी बी गूगल देता है सिर्फ। तो अगर व्हाट्सएप का बैकअप ही इतना बड़ा हो गया तो दिक्कत हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं इसके लिए हमारे को गूगल को पैसा देना पड़ सकता है डाटा एक्सटेंड करने के लिए, या फिर मल्टीपल ईमेल एड्रेस, या फिर स्पेशल व्हाट्सएप के लिए अलग से ईमेल आईडी बनानी पड़ेगी। बहुत सारी दिक्कतें फ्यूचर में हो सकती हैं। तो अगर ऐसी दिक्कत आती है तो हमें कहीं ना कहीं अपना गूगल ड्राइव खाली करते रहना पड़ेगा, पुराने बैकअप डिलीट करते रहने पड़ेंगे, या फिर डाटा उस हिसाब से रखना पड़ेगा, और या फिर जो गूगल ड्राइव का जो है सौ जी बी वाला प्लान लेना पड़ेगा। तो अभी जो अपडेट है बीटा टेस्टिंग पे है, अगर ये अच्छा चलता है तो फिर प्रॉपरली व्हाट्सएप में अपडेट आ जाएगा, फिर उसके बाद ये दिक्कतें आनी शुरू हो जाएंगी। नेक्स्ट न्यूज़ है मोबाइल की शिपमेंट को लेकर। तो अभी जो फेस्टिवल ऑफर चला था, यानी फेस्टिव सीज़न आया था दिवाली का, इसमें लगभग आठ परसेंट ज़्यादा जो है मोबाइल शिप किए गए हैं। तो इसमें हमारे जो मार्केट में यानी कि मोबाइल जो है ज़्यादा बिकने शुरू हो गए हैं, जो कि न्यूज़ में बताया जा रहा है यहाँ पे, जिसमें पिछले साल से लगभग एक या दो परसेंट का जो है ग्रोथ आई है। पहले बत्तीस परसेंट था, मतलब अब पैंतीस से चालीस परसेंट का जो है अब आ रहा है। और पिछले महीने को लेकर जो है पच्चीस परसेंट ज़्यादा ग्रोथ हुई है, यानी कि सितंबर में कम था और अक्टूबर में जो है ज़्यादा मतलब जो है मोबाइल बिके हैं अक्टूबर नवंबर में, तो जिस वजह से जो है लगभग पच्चीस परसेंट जो है ज़्यादा मोबाइल बिके हैं। तो क्या आप में से किसी लोगों ने अभी जो फेस्टिव सीज़न था या फिर ऑफ़र जो ऑनलाइन मोबाइल लॉन्च होते हैं या जो भी इस दिवाली के दौरान किन किन लोगों ने मोबाइल खरीदा है, जरूर कमेंट करके बताइएगा, और कौन सा मोबाइल खरीदा है और 5G कैसा चल रहा है उसके ऊपर। ये थी सारी Telecom news. तो हमें आशा है आपको ये न्यूज़ पसंद आई होगी। हमने आज अपने जियो के डिस्ट्रीब्यूटर या डीलरशिप के बारे में बताया और बाकी लाइव में मिलते हैं मंडे ट्यूसडे को। इतना बताते हैं आपका शुक्र करना चाहूँगा, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।